हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सारे लोगों का आपके अपने चैनल Aspirants Live पे। जैसा कि आप सारे लोगों को पता है कि SSC MTS 2024 की vacancy आ चुकी है, बहुत सारे लोगों ने फॉर्म फिलअप कर दिया है। लेकिन अब बात करें तैयारी की, एकदम बेहतरीन तैयारी हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। तो करने के लिए क्या क्या मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। मैंने थंबनेल पे क्या लिखा है कि SSC MTS 2024 Reasoning में फुल मार्क्स आएंगे, भाई नहीं आए तो कहना। मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं दो चीज आपको इस तरीके से बताने वाला हूं, साथ में इस सेशन में मैं आपको क्वेश्चंस भी डिस्कस करके बताऊंगा कि किस लेवल के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और कितना बेहतरीन सवाल रहने वाला है रीजनिंग का। तो अगर बात करें कि हम लोगों को इतना सारा चैप्टर पढ़ना पड़ेगा सर रीजनिंग में, अगर आप लोगों के मन में ऐसा कुछ सवाल आ रहा होगा कि सर चैप्टर्स पहले हम लोग देख लेते हैं कि कितना सारा सवाल है और कितना चैप्टर्स हम लोगों को अच्छे तरीके से कवर करना है और किस टॉपिक पे ज्यादा जोर देना है और कौन सा हमारा वीक टॉपिक है, इन सारे बातों के बारे में। लेकिन, लेकिन भाई अगर आप इतना टॉपिक्स देखोगे बोलोगे कि सर ये तो लगभग बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो चैप्टर्स आते भी एमटीएस वाले में नहीं भी आते हैं। तो मैं आपको बताता हूं, अगर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन के हिसाब से अगर आप तैयारी करेंगे तो आपको बस इतना आपको चैप्टर कंप्लीट करना पड़ेगा। ऐसे चैप्टर्स तो मैंने आपको बताया कि ये सारा का सारा चैप्टर्स होता है आपका, ये वर्बल वाले का होता है, ये लॉजिकल रीजनिंग होता है, ये आपका नॉन वर्बल होता है। तो सिर्फ और सिर्फ यही सारे चैप्टर्स पहले आपको कंप्लीट करने हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है, यही सारा चैप्टर्स कंप्लीट करना है। कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बताने वाला इस वीडियो में। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। चैनल अगर पसंद आएगा तो एक बार सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर से कर लीजिएगा। मैं इसलिए ऐसा कह रहा हूं कि भाई जब भी हम लोग रात 9 बजे मिलते हैं तो कुछ बड़ा ही बेहतरीन सेशन के साथ मिलते हैं और बड़ा ही बेहतरीन क्वेश्चंस हम लोग अटेंड करते हैं वहां पे, और एकदम एग्जाम का रेलेवेंट तो होता ही है और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करते हैं। बोलो गुरुजी अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करते हो तो फिर कंसेप्ट कहाँ से लाते हो? तो कंसेप्ट वाला क्लास भी मैं आपको बताता हूं जिसमें बहुत सारे चैप्टर्स हम लोगों ने कंप्लीट करा है, मैं आपको उस पर भी लेकर चलूंगा। तो इस सेशन में जुड़ना बिल्कुल से नहीं भूलेगा, रात 9 बजे सेशन आती है। चलिए अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा चैप्टर होने वाला है। देखो अगर हम बात करें कि सर रीजनिंग जो है वो काफी आसान होता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू टाइम अगर बन जाए तो ज्यादा अच्छा है। अच्छा, रीजनिंग में जो मैथ्स वाला पोर्शन आता है, जो डिजिट से रिलेटेड होता है, जो कैलकुलेशन से रिलेटेड होता है, जो आपका बॉडमास से रिलेटेड होता है ना, तो उन सारे सवाल्स में थोड़ा सा हो सकता है सवाल में कि प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन उसका भी तरीका बहुत आसान है। जैसे आप नंबर एंड अल्फाबेट सीरीज देखोगे तो ये भी आपका नंबर से रिलेटेड है, मतलब नंबर वाला सवाल आपका मिसिंग नंबर वगैरह आएगा या फिर रॉन्ग टर्म वगैरह आने वाला है। क्लासिफिकेशन आ गया, एनालॉगी आ गया, देखो एनालॉगी यहाँ देके रखा है, कोडिंग डिकोडिंग यहाँ है, ऑड वन आउट यहाँ है, ठीक है। सिलोजिज्म है आपका, डायरेक्शन सेंस है आपका, रैंकिंग है। अच्छा, नॉन वर्बल वाला भी पार्ट है भाई, तो पेपर फोल्डिंग कटिंग है, मिरर इमेज है, एम्बेडेड और, अ, कंप्लीटिंग आपका ऑफ the figure है आपका, ठीक है। काउंटिंग फिगर भी देके रखा है, तो ये सारा का सारा आपका नॉन वर्बल वाले सीरीज में आ जाता है। दूसरा अगर बात करें ब्लड रिलेशन का, मैट्रिक्स का, मैथमेटिकल कैलकुलेशन का और word order according to the dictionary ये आपका अरेंज करने के लिए दिया जाता है। इन सारे सवालों का हम लोग अभी जस्ट यहाँ सेशन करने वाले हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो ये कुछ चैप्टर्स आपके टफ होते हैं, कुछ आपके आसान होते हैं, लेकिन बनाने का तरीका अगर आपको पता हो जाएगा तो सारे चैप्टर आपके लिए बहुत ज्यादा आसान हो जाएंगे, है ना। लेकिन, लेकिन जब बात यहाँ पे जब आती कि सर क्वेश्चंस दिखाओ, तो मैंने क्वेश्चन जैसे ही दिखाया तो एकदम सबसे पहला सवाल एकदम सर का दर्द बना रहता है हमारे एग्जामिनेशन में कि भाई रिपीटेड सीरीज हमारा किस तरीके से यहाँ पे अरेंज होने वाला है, है ना। तो रिपीटेड सीरीज के लिए सबसे ज्यादा माथापच्ची करने की आवश्यकता आपको नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कैसे नहीं है भाई। तो आपको जो भी ऐसा सवाल देखने को मिलेगा वो सारा का सारा सवाल आपको with the help of option बनाना है, बिल्कुल नहीं बनाना है। With the help of eliminate करके बनाना है, बिल्कुल नहीं बनाना है। तो ऑप्शन और एलिमिनेशन का कोई जरूरत नहीं है, आप बिना ऑप्शन का भी सवाल बना सकते हो। मैं बताता हूं कैसे। जैसे आप लोगों ने यहां पे कंप्लीट करा है, ये आपका लेटर सीरीज देके रखा है, ये ऑप्शन देके रखा है, ऑप्शन को हटा भी दोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सबसे पहला काम क्या करना है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, बेसिकली आपको सोलह लेटर देखने को मिल जाएगा, अठारह लेटर देखने को मिल जाएगा, चौबीस लेटर वाला भी सवाल आता है। तो जितना कम नंबर से जो डिविजिबल होता है उतना ही पार्ट में उसको डिवाइड करेंगे। जैसे यहाँ सोलह है तो भाई दो से कट जाएगा, लेकिन बहुत छोटा आपका हो जाएगा, जो सेक्शन बहुत छोटा हो जाएगा, तब तो पता ही नहीं चलेगा कि लेटर कौन कहाँ बिठाना है। तो आपको कम से कम तीन का करना है, तो तीन से आपका सोलह तो डिविजिबल है नहीं, लेकिन चार से तो डिविजिबल है, तो हम लोग चार का यहाँ पे पार्ट अलग अलग कर लेंगे भाई, चार का पार्ट यहाँ अलग कर लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। अब तुम जरा ध्यान दोगे यहाँ पे कि सर यहाँ एक जगह खाली है, यहाँ पे खाली, यहाँ पे खाली है और यहाँ तीन तीन जगह खाली है और हमारे पास चार सेक्शन हो रहा है, तो यहाँ डी के पहले क्या होगा ये हमको देखना है। तो भाई ऐसा कोई सेक्शन होगा जिसमें डी के पहले कुछ ना कुछ लेटर दिया गया होगा, ठीक है, यहाँ नहीं दिया गया तो इसको गोली मार दो भाई, बोलो कि हमको तुमसे ना मतलब है, ठीक है। अच्छा डी के पहले यहाँ देखोगे तो एम दिया गया है, तो जो दूसरे वाले सेक्शन में जिस लेटर के पहले जो लेटर दिया गया वही लेटर फिलअप करना है, एकदम निश्चिंत होके कर देना, ठीक है। तो बोलो गुरुजी यहाँ एम हो जाएगा तो एल वाला ऑप्शन चला जाएगा, एल वाला ऑप्शन चला जाएगा। अब देखोगे यहाँ दोनों में D R D R common है, तो भाई यहाँ डी होगा और यहाँ आपका आर होगा, हो गया। लगभग 75% सवाल आपका इसी तरीके से बन जाएगा। अब हमारे पास तीन जगह खाली है, तो तीन जगह में से एल आर एम एम होगा, एल आर एम होगा या फिर एम एल आर होने वाला है। तो तुम देखोगे डी के ठीक पहले कौन होगा, तो डी के ठीक पहले एम यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, तो हम लोग यहाँ पे एम फिलअप करेंगे और जैसे ही एम फिलअप करेंगे तो ये वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा और ये हमारा बिल्कुल आंसर सही हो जाएगा। बोलो धमाकेदार लगा या फिर नहीं लगा, ठीक है भाई। चलिए आगे वाले सवाल की ओर चलते हैं। आगे वाला सवाल हमारा सिलोलिज्म है और यही सवाल आपके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के सिलेबस में भी देखे रखा है। बोलो हाँ या ना, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है?
सबसे पहला है कि कुछ कुत्ते क्या है, पालतू हैं। तो कुछ कुत्ते अगर देखा जाएगा तो सिलोजिज्म वाले में हम लोगों को क्या करना पड़ता है मैं आपको बताता हूँ। सॉरी, सभी कुत्ते क्या है, पालतू हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यहाँ स्टेटमेंट देके रखेगा, उस स्टेटमेंट के हिसाब से आप फिगर बना लो और फिगर आपका बस तीन होता है। वो तीन आपका पहला ऑल का फिगर होता है, दूसरा सम का फिगर होता है और तीसरा नो का फिगर होता है। सब not rare वे में यूज होता है। ऑल का फिगर ऐसे बनता है, सम का ऐसे बनता है और नो का ऐसे फिगर बनता है। बस इतना चीज अगर देख लोगे तो बड़ा आसान तरीके से बारीकी से एक एक चीज आपको समझ में आ जाएगा, है ना। अब यहाँ देखो कुछ सभी कुत्ते क्या है, पालतू है और कुछ कुत्ते क्या है, आवारा है। तो कुछ कुत्ते क्या हो जाएंगे भाई, आवारा हो जाएंगे, है ना। चलिए यहाँ पे तो यहाँ हम लोग कह सकते हैं कि सर सभी ये बी है और कुछ है आपका सी है, तो इस तरीके का फिगर तो यहाँ बन ही सकता है। अब जो कंक्लूजन में लिखा है वही फिगर में अवेलेबल होना चाहिए, उपलब्ध होना चाहिए, ठीक है। लिखा है कुछ पालतू कुत्ते हैं, भाई कुछ पालतू क्या कुत्ते हैं, क्या बोलोगे सर है, फिगर में दिख रहा है, तो पहला वाला सही। दूसरा कि कुछ पालतू आवारा है, तो कुछ पालतू क्या हो जाएंगे भाई, आवारा हो जाएंगे। बोलोगे सर यहाँ भी तो सम का पॉसिबिलिटी है, नहीं है, मतलब सियोरिटी है, संभावना नहीं है, फिगर में दिख रहा है तो हमारा पॉसिबिलिटी कहला जाएगा। तो दोनों आपका सही हो जाएगा, तो दोनों निष्कर्ष सही, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। तो देखो भाई मैं कहता हूं कि दो चीज आप एक बार कंप्लीट कर लो। दो चीज कहने का मतलब है कि पहला जो आप कंसेप्ट पूरा जो आपने पढ़ा है, है ना, या फिर आप पढ़ोगे तो कंसेप्ट वाइज पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ पे समाप्त कर लो, है ना, चैप्टर पूरा का पूरा यहाँ पे समाप्त कर लो। और दूसरा आपको पीवाईक्यू लगाना है और साथ में उस क्वेश्चंस का एनालिसिस भी करना है कि अगर हमसे छूटा है तो किस वजह से छूटा है, और एमसीक्यू जो मोस्ट एक्सपेक्टेड होता है इसको भी करना है, और ये आपके स्पीड और प्लस आपका एक्यूरेसी के लिए करना है, ठीक है, एक्यूरेसी के लिए आपका करना है। तो ये दो चीज अगर तुम कर लोगे तो वैसे वैसा सवाल जो आपको बोर्ड पे दिख रहा है मैथमेटिकल ऑपरेशन का सवाल है और बड़ा ही आसान सवाल है। मैं आपको बताता हूँ कैसे। अगर आप यहाँ ध्यान दोगे तो देखो यहाँ पे 74 है। अब देखो कुछ नहीं करना है भाई, यहाँ पे लिखा है कि किसको यहाँ रखा जाए इस स्टार के जगह पे, जो हमारा रिलेशन सही हो जाए, मतलब एलएचएस बराबर हमारा क्या हो जाए, आरएचएस आपका क्या हो जाए भाई, सही हो जाए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन भाई एक बात बताओ, ये सारा का सारा आपका क्या है भाई, is equal to है, तो बराबर में तो is equal to मतलब बेरासी आना चाहिए, इतना तो दिमाग काम करेगा। चौहत्तर बत्तीस लिखा है, चौहत्तर क्या बत्तीस लिखा है, बत्तीस आठ लिखा है। अब तुम देखोगे कि चौहत्तर को बत्तीस से डिवाइड करेंगे तो डिजिट नहीं बदलना है, हम लोगों को सिंबल बदलना है। क्या बदलना है भाई, सिंबल बदलना है। तो सिंबल बदलेंगे तो यहां तो अगर डिवाइड हो जाए तो फिर मजे ही मजे हैं, है कि नहीं। तो डिवाइड यहां अगर हो जाएगा तो मजे ही मजे हैं। सिर्फ हमको एक ऑप्शन में डिवाइड यहाँ पे दिख रहा है और किसी ऑप्शन में डिवाइड हम लोगों को नहीं दिख रहा है, ठीक है। ऐसे भी तुम अगर देखोगे तो चौहत्तर बत्तीस का गुना होगा तो बिरासी से बहुत ज्यादा चला जाएगा, तो ये वाला ऑप्शन चला गया है। अब ऑप्शन नंबर बी को हम लोग चेक कर लेते हैं, तो 74 आपका क्या है 74 आपका माइनस थर्टी टू डिवाइड आपका 8 है, फिर प्लस में आपका 6 है और गुणे में आपका 2 है, is equal to आपका बेरासी है। तो ये 74 अगर होता है तो आठ सौ कितना बत्तीस प्लस में छः दूना बारह और ये बेरासी करेंगे, चौहत्तर बारह आपका छियासी में से चार जाएगा, बेरासी is equal to बेरासी, मतलब L H S is equal to R H S आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। तो देखो विद इन सेकंड आपका सवाल बन जाएगा और बनना चाहिए, क्योंकि ऐसा सवाल इस ट्रिक से बनाओगे तो माई का लाल कोई भी नहीं दुनिया में ऐसा पैदा लिया है जो आपको सवाल बनाने से रोक देगा। समझ रहे हो बात को? तो ये कंटिन्यूटी होना चाहिए कि भैया अगर ऐसा सवाल आ गया तो हम लोग सबसे पहले किसको ढूंढेंगे, मुखिया को ढूंढेंगे भाई, मतलब डिवाइड को ढूँढने वाले हैं, ठीक है। आ जाइए अगले वाले सवाल पे आते हैं। अगला वाला सवाल मैंने बोला था कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपका, ये क्या था, क्या मैं कह रहा था भाई, ये वर्ड अरेंजमेंट था अकॉर्डिंग टू डिक्शनरी, वही आपका ये भी सवाल है। तो इस सवाल को कैसे बनाएँगे, देखो भाई ऑप्शन से बना लो, सात सब में कॉमन है तो पक्का है कि सात तो आएगा ही आएगा, दुनिया रहे ना रहे। अच्छा दूसरा क्या है, ये आपका या तो चार आएगा या तो छह आएगा, या तो चार या तो छह आएगा, तो जी ई एन ओ और जी ई एन टी मतलब चार आएगा तो छह वाला ऑप्शन चला गया। अच्छा दोबारा बार में तो भैया छह आएगा ही आएगा, आ गया। अब एक दो में से पहले कौन आएगा, तो तुम देखोगे जी ई ओ जी, जी ई ओ एल आया है तो जी पहले आएगा, तो पहला वाला पहले आएगा, तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको सिखाने की कोई आवश्यकता नहीं है, ये सारा सवाल आपको इस तरीके से बनाना है, है ना। आप बिल्कुल आसान तरीके से सवाल को क्या कर सकते हो, बना सकते हो, और बनाने के बाद कहोगे कि वाह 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 क्या बात है, बहुत अच्छा बात है, और बेहतरीन तरीके से सारे चीज, सारी के सारी चीज ये जो है वो समझ में आ रही है, ठीक है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट वाले सवाल पे आते हैं। नेक्स्ट वाला सवाल लिखा है भाई कि ये आपका ऑड वन आउट का सवाल है, और इसमें मैंने आपको कहा था कि जब भी अगर बात करेगा अल्फाबेट से, जब भी अगर बात करेगा अल्फाबेट से तो उसमें दो चीजों का चर्चा एकदम करना ही करना है, ठीक है। पोजीशंस ऑफ लेटर का चर्चा तो वो करेगा और साथ में चर्चा करेगा अपोजिट लेटर का। क्या भाई, अपोजिट लेटर का वो चर्चा करेगा। तो मेरा कहा हुआ बात कभी गलत नहीं होता है, खासकर रीजनिंग की मैं बात करूं तो ना तो मैं कभी गलत कहता हूं ना कोई गलत सजेशन देता हूं। तो अगर आप इस क्वेश्चन को देखोगे तो अपोजिट लेटर का काम है और पोजीशंस ऑफ लेटर का काम इसलिए नहीं है क्योंकि कोई भी चीज नंबर से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो W का उल्टा D होता है, B का उल्टा J पता नहीं, J का उल्टा Q होता है और P का उल्टा K होता है। तो ये वाला ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि बीच वाला जो दो लेटर है वो लेटर आपस में एक दूसरे का अपोजिट नहीं है।
नहीं है भाई, नहीं है, ठीक है, तो ये वाला आंसर हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं आगे वाले सवाल पे। मैंने कहा था सीरीज से सवाल आपसे पूछा जाएगा, नंबर सीरीज का सवाल बहुत सारे हद तक ऐसा सवाल आपसे पूछा जाता है जिसमें आप एग्जामिनेशन हॉल में बन जाए आपसे, भाई अगर आप घर कॉपी लेकर जाओ तो बन जाए, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में जो एक्यूरेट टाइम होता है उसके हिसाब से बनाना एक बहुत बड़ा उपलब्धि हो जाएगा, चाहे वो बात करें मैथ्स की, चाहे वो बात करें रीजनिंग की, चाहे इंग्लिश की, चाहे जीके जीएस की, है ना। तो अकॉर्डिंग टू टाइम आपको बनाना पड़ेगा, तुक्का भी लगाना पड़ेगा बहुत सारे सवाल में, और तुक्का भी आपका सही होना चाहिए। बात कर रहा है भाई तेईस और दो सौ तिरपन के बारे में, तो ये छप्पन आपका है, फिर क्वेश्चन मार्क दे दिया, फिर आपका पैंतालीस है और चार सौ पंचानवे है। तो किसी भी क्वेश्चन से बनाने से पहले, किसी भी क्वेश्चन को बनाने से पहले हम लोग देखते हैं कि उसमें क्या कॉमन टर्म है और क्या उसमें राउंड फिगर में आपका आ रहा है, ठीक है। तो राउंड फिगर में अगर देखोगे भाई तो 45 को अगर 11 से गुना करोगे तो चार सौ पंचानवे होगा, होगा नहीं होगा। 450 और 45 जोड़ोगे तो चार सौ पंचानवे होगा। 23 को 11 से गुना करोगे तो दो सौ तिरपन होगा। तो हम लोग भी क्या करेंगे, छप्पन को 11 से गुना कर देंगे, ठीक है। तो 11 से गुना करेंगे भाई तो 560 हो जाएगा, और फिर छप्पन जोड़ दो तो छह यहाँ, छह पाँच ग्यारह और पाँच और एक छह, छह सौ सोलह सही आंसर है। सारा क्वेश्चन फास्ट नहीं होता है आपका। जब आपसे 20 क्वेश्चन सवाल आपसे पूछा जाएगा, 60 नंबर का सवाल आपसे पूछा जाएगा, तो भाई जब सवाल पूछा जाएगा तो उसमें से 20 में से हो सकता है 7-8 क्वेश्चंस आपका थोड़ा सा टफ लेवल का हो, 5 से 10 के बीच में ही रहता है। बाकी भाई 13-14 क्वेश्चन तो बहुत आसान है, आप बिल्कुल आसान से स्कोर कर सकते हो, कोई इश्यू होने वाला नहीं है। चलिए आगे वाले सवाल पे आते हैं। आगे वाला सवाल 90 को सात सौ उनतीस लिखा गया, 12 को 27 लिखा गया, तो 42 को क्या लिखा जाएगा ये आपसे पूछा गया है। आप फिर बोलोगे फिर से वही सवाल लाकर रख दिए, यही पूछता है भाई। अब एग्जाम में रीजनिंग में ज्यादातर सवाल आपको 7 से 8 नंबर का, अगर 20-25 नंबर का एग्जाम है तो आपको 6 7 8 नंबर का आपको मैथमेटिकल ऑपरेशन से मिल जाएगा, आपको नंबर सीरीज से मिल जाने वाला है, तो यही सारा टॉपिक आपको वहां पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है भाई। चलिए तो हम लोग यहाँ पे इस चीज को कवर करने वाले हैं, कोई इशू नहीं होगा। तो 9 और 0 मतलब तुम अगर सिंपल देखोगे तो यहाँ राउंड फिगर में छोटा नंबर इसको उठा सकते हैं, तो वन प्लस टू करेंगे तो थ्री होगा, थ्री का अगर क्यूब करेंगे, थ्री का अगर क्यूब करेंगे तो आपका 27 होगा। अच्छा नाइन प्लस अगर जीरो करेंगे तो नाइन का क्यूब करेंगे तो इक्यासी होगा, ठीक है भाई। अरे गलती हो गया, अरे भाई वाह, ये सात सौ उनतीस हो जाएगा। अच्छा बयालीस है तो बयालीस का मतलब क्या है भाई, चार प्लस दो करेंगे तो छः, छः का क्यूब करेंगे तो दो सौ सोलह हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा सही है। तो ये टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस आपको देखना पड़ेगा कि भैया किस तरीके से सवाल को हम बनाए तो सवाल हम, हमारे मतलब हमारे फेवर में हो जाएगा, है ना। तो ये तरीका आपको एक बार देखना पड़ेगा और ये तरीका तभी आएगा जब लगातार आप क्वेश्चंस का प्रैक्टिस करोगे और प्रैक्टिस करने के बाद क्वेश्चंस को एनालाइज करोगे कि भाई ये सारा सवाल तो हमने बनाया था, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ परेशानियों के कारण ऐसा लगा है कि फिर से ये चैप्टर हमारा वीक हो गया है, ये टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस हमारा वीक हो गया है, तो उसको सुधारने का बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। बार बार ये मौका मिलता नहीं, अब जब मौका मिला है तो ऐसा पकड़ो कि भैया छोड़ो नहीं, समझ रहे हो बात को ना, ठीक है। आ जाइए इस क्वेश्चन पे चलते हैं कि कुछ इरेजर आपका रूलर है, है ना, कुछ इरेजर आपका क्या है, रूलर है, और सभी रूलर क्या है, प्रतिलिपियां हैं, है ना, प्रति क्या है भाई, लिपियां है, और सभी पेन क्या है, इरेजर है, तो सभी पेन वाला पार्ट इरेजर में आ जाएगा। आ जाइए, जो निष्कर्ष में लिखा है उसी के हिसाब से हम लोग क्या करेंगे, फोटो में ढूंढेंगे और वही दिख रहा होगा तो हंड्रेड परसेंट सही हो जाएगा, ठीक है। सभी पेन क्या है, रूलर है, सभी जो पेन है वो रूलर है। बोलोगे नहीं गुरुजी बिल्कुल सरासर गलत है, नाइंसाफी हो रहा है हमारे साथ। कुछ पेन प्रतिलिपियां है, कुछ पेन क्या प्रतिलिपियां है भैया, इसका डायग्राम यहाँ, पी का डायग्राम यहाँ, ये भी सरासर गलत। कुछ इरेजर प्रतिलिपियां है, ये तो बिल-, बिल्कुल सही हो जाएगा, इरेजर यहाँ और प्रति, सॉरी कुछ इरेजर प्रतिलिपियां, हाँ यहाँ पे सही हो जाएगा, प्रतिलिपियां यहाँ भी पी, मुझे लगा यहाँ पे प्रतिलिपि, यहाँ तो पेन होगा ना, इरेजर यहाँ प्रतिलिपि यहाँ तो कुछ का है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। आ जाइए नेक्स्ट वाले सवाल पे आते हैं भाई। नेक्स्ट वाला सवाल हमारा ब्लड रिलेशन मतलब खूनी खेल से रिलेटेड है। देखना इस सवाल में कितना मजा आने वाला है और सबसे आसान भी होता है। लिखा है P plus M divide S into R minus T into Q लिखा है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्या है कि भाई ऐसे क्वेश्चंस को हमेशा हम लोग राइट साइड से बनाते हैं और हमारे दाहिने साइड वाले का जेंडर कभी क्लियर नहीं होता है, मतलब मेल है या फीमेल है क्लियर नहीं होगा। लेकिन अगर रिलेशन हस्बैंड वाइफ का हो जाएगा ना भाई, तब वो क्लियर हो जाएगा। जैसे अगर टी जो है वो टी की वाइफ है, मतलब क्यू इसका हस्बैंड है, अगर टी जो है वो क्यू का हस्बैंड है तो क्यू इसकी वाइफ हो जाएगी। तो ये सारा पॉसिबिलिटीज बनता है यहाँ पे। तो एम टी के पिता की माता है, तो ये सारा ऑप्शन हमको ये सॉल्व करने के बाद बनाना है, है ना। तो हम लोगों को मतलब है सिंबल और रिलेशन से, symbol relation, symbol relation, symbol relation. गुणा का मतलब क्या, तो बोलोगे बहन, तो यहाँ लिख दो सिस्टर, यहाँ माइनस, माइनस का मतलब क्या, तो यहाँ लिखोगे पिता, मतलब प्लस। अच्छा फिर से गुना का मतलब क्या भाई, सिस्टर, माइनस, डिवाइड का मतलब क्या, तो माँ, तो ये माइनस, प्लस का मतलब क्या होगा, तो भाई होगा, भाई मीन्स क्या हो जाएगा भाई, प्लस हो जाएगा, है ना, है ना। अच्छा एम टी के पिता की माता है, एम जो है वो टी के कोई ना कोई पिताजी होंगे और पिता की माता क्या हो जाएगी, एम, मतलब एम जो है वो टी के पिता की माता है। तो टी के पिता की माता मेरी क्या लगेगी भाई, दादी माँ लगेगी। क्या लगेगी भाई, दादी माँ लगेगी। तो यहाँ देखोगे कि टी जो है यहाँ पे हम खड़े हैं, ये मेरे पिता है और पिता की बहन, पिता की बहन मेरी यहाँ पे ये लग जाएगी और उसकी एक मिनट रुको, हम यहाँ हैं और ये मेरे पिताजी, माइनस का मतलब तो पिताजी, और पिताजी की बहन मेरी बुआ, और बुआ की माँ मेरी क्या लगेगी, दादी लग जाएगी, मतलब दादी लग जाएगी। तो एम जो है वो टी की दादी हो जाएगी, तो टी की दादी एम, तो ये वाला ऑप्शन सही है। लेकिन जो सही है वो गलत हो जाएगा। हम लोगों को कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है, ठीक है। दूसरा, टी एस के भाई का पुत्र है, टी जो है वो एस के भाई का पुत्र है, ठीक है। हम यहाँ खड़े हैं, हम यहाँ खड़े हैं, ये मेरे पिताजी और पिताजी की बहन, पिताजी की बहन, बहन मेरी बुआ, और बुआ का मतलब क्या कि पापा की बहन। अब मेरे पापा की जो बहन होगी उनके भाई हमारे पापा और उनके बेटा हम, तो ये भी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। आर पी की माँ का भाई है, आर जो है वो पी की माँ का भाई है ना, सॉरी पी जो है वो आर क्या है, आर की माँ का भाई है, कौन भाई, यहाँ पे पी, तो पी जो है वो आर का मामा लगा। हम यहाँ खड़े हैं, ये मेरी बहन, बहन की माँ मेरी माँ, और माँ का भाई मेरा मामा, तो ये भी सही हो जाएगा और ये वाला हमारा गलत हो जाएगा। देखो तीन ऑप्शन सही करने के बाद एक हमारा क्या सही हो गया भाई, है ना, जो गलत वाला था वो हमको मिल गया। तो ऐसे करके सवाल को बनाते हैं। आगे आ जाइए, आगे हमारा डायरेक्शन से रिलेटेड है, ये भी आपके नोटिस में दिया गया था, दिया गया था, ठीक है। लिखा है कि मैं अपने घर से उत्तर की ओर 100 मीटर जाता हूं, तो मैं अपने घर से नॉर्थ की ओर 100 मीटर जाता हूं, ग्राफ की कोई आवश्यकता नहीं। फिर मैं बाएं मुड़ता हूं तो नॉर्थ से कोई बाएं मुड़ेगा तो वेस्ट जाएगा। अब वेस्ट में कितना, वेस्ट में कितना जाता है भाई, वेस्ट में कितना जाता है, ये 200 मीटर जाएगा। अच्छा फिर बाएं मुड़ेगा वेस्ट से तो साउथ जाएगा, साउथ में 200 मीटर जाएगा। अच्छा साउथ से फिर बाएं मुड़ेगा तो ईस्ट में आपका 100 मीटर जाएगा, फिर बाएं मुड़कर नॉर्थ में 100 मीटर जाता है। तो मेरा मुख अपने घर से किस दिशा में है, घर से पूछा है, घर से पूछेगा मतलब जहां से वो चलना स्टार्ट किया था, दूसरा जहां पे वो रुका है वहां से घर की ओर पूछ सकता है, या फिर अभी किस दिशा में ये, ये आपसे पूछ सकता है। तो भाई नॉर्थ नॉर्थ 200 हो जाएगा, 100 100 और 200 साउथ, अपोजिट वाले को कैंसिल करेंगे। ईस्ट और वेस्ट है तो वेस्ट का वैल्यू ज्यादा है, कितना ज्यादा है तो 100 मीटर ज्यादा है, ऐसा लिखा गया है। तब आपको बताना है भाई तो यहाँ अपने घर से किस दिशा में है, तो वेस्ट वाला आंसर सही हो जाएगा, क्योंकि जब भी यहाँ से डायरेक्शन निकलता है तो ध्यान रख लेना स्टार्टिंग पॉइंट से निकलता है, स्टार्टिंग पॉइंट से निकलता है भाई, ठीक है। आगे आइए, आगे आइएगा तो लिखा है क्या कि 21 लड़कियों की एक पंक्ति में जब मेनिका को चार स्थान दाएं स्थानांतरित किया जाता है तो बाएं छोर से बारहवीं हो जाती है, तो पंक्ति में दाएं छोर से उसकी पहले की स्थिति क्या थी भाई, तो 21 लड़कियों की पंक्ति, तो टोटल नंबर ऑफ स्ट्रेंथ हमारा कितना 21 है, और मेनिका को चार स्थान दाएं कराया जाता है स्थानांतरित, तो ये क्या हो जाती है 12, मतलब पहले ये 8 थी तभी तो 12 हो जाएगी। तो पहले वाला स्थान जो क्या है वो बाएं से आपका 8 है, तो भैया 21 माइनस आठ प्लस में 1 करेंगे, यहां से अगर 8 जाएगा तो 13 प्लस में 1 बराबर चौदहवां स्थान था इसका दाएं से पहले रैंक के <coughs> हिसाब से, ठीक है। आ जाइए, क्लॉक भी आपसे पूछा जाएगा, कैलेंडर भी आपसे पूछा जाएगा, ये सवाल भर भर के रहने वाला है। तो 9 से 8 के बीच में आपका मध्य में 180 डिग्री का कोण कितना बार बनेगा, मतलब 180 डिग्री का कोण कितना बार बनेगा। आपको पता है कि 180 डिग्री अगर एक घंटे में, है ना, एक घंटे में आपका कितना एक बार बनता है, एक बार बनता है, ठीक है, एक बार बनता है। अच्छा, 12 घंटे में आपका कितना 11 बार बनता है। अच्छा, 24 घंटे में कितना आपका 22 बार आपका बनता है, ठीक है। लेकिन इन सारे समय के बीच में जो एक्यूरेट 12 घंटे का समय होता है वो 180 डिग्री जो है वो आपका 6 बजे के हिसाब से हमेशा एक माइनस कर दिया जाता है। पूछोगे कैसे? तो 9 एम से अगर आपका 8 पीएम बजेगा, ठीक है, तो आपका कितना 11 घंटा हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई? 11 घंटा हो जाएगा। और आठ बजे, सॉरी 9 बजे सुबह से 8 बजे शाम तक के बीच के समय में एक समय 6 का आता है जो एक्यूरेट 180 डिग्री का एंगल बनाता है, इसलिए वो एक घंटा यहां से क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो हम लोग कह सकते हैं कि 10 बार जो है वो 180 डिग्री का एंगल बनाएगी। क्लियर है, समझ गए बात को? तो ऐसे ऐसे सवाल आपको देखने पड़ेंगे पूरे के पूरे एमटीएस वाले में, और कंसेप्ट आपको पढ़ना पड़ेगा, साथ में एमसीक्यू डील करना पड़ेगा। तो जितने भी सारे लोग यहाँ वीडियो देख रहे हैं, एक बार वीडियो को शेयर करने का कष्ट करिएगा। अगर आपको मेरा समझाया हुआ कंसेप्ट अगर अच्छा लगता है, अगर आपको समझ में आए कि मैं कहना क्या चाहता हूँ और किस एग्जाम के रेलेवेंट क्वेश्चंस की मैं बात करता हूँ, और रात में 9 बजे वाले सेशन को जरूर से ज्वाइन करिएगा। हम लोग मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।